हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम एक और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट topic पढ़ने वाले हैं, स्कीम्स। सेंट्रल गवर्नमेंट्स की जितनी भी इंपॉर्टेंट स्कीम्स जो लॉन्च हुई हैं 2014 से लेके February 5 तक, उसे आज हम पढ़ने वाले हैं। And as always most of the जो स्कीम्स होंगी उसे हम Tricks से रिलेट करके याद रखेंगे। कोई ना कोई स्कीम्स लॉन्च होती रहती हैं तो ऐसे डायरेक्ट याद रखना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। सो हम ट्रिक की हेल्प से याद करेंगे, ओके, ताकि हम ज़्यादा टाइम तक याद रख पाएँ। सो अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से। सो आज का फर्स्ट जो स्कीम है नमामि गंगे प्रोजेक्ट, यानी कि नमामि गंगे परियोजना, ये लॉन्च हुई थी जून 2014 में। क्या एम था इसका? To end the pollution of river Ganga, okay, यानी कि गंगा नदी का जो पॉल्यूशन है उसको खत्म करना इसका एम रखा गया है। From which city was it started, कौन सी सिटी से इसको स्टार्ट किया गया था? सो, हरिद्वार जो है, ओके, उत्तराखंड का, वहाँ से इसको स्टार्ट किया गया था। अब हम इसे कैसे याद रखेंगे कि नमामि गंगे प्रोजेक्ट 2014 में आया था, ठीक है। तो ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक परियोजना है, वैसे तो आपको याद भी होगा, बट अगर आप भूल जाते हैं तो हम इसे कैसे याद रखेंगे? तो देखिए, जब भी नमामि गंगे, गंगा जी को हम देखते हैं ना, तो मन में क्या ख्याल आता है, चलो गंगा जल को रख लेते हैं, है ना। तो गंगा जल जल्दी से डब्बे में भर लेते हैं कि घर लेके जाएंगे, ओके। तो अब घर वाले जब होते हैं तो आपस में क्या कहते हैं ना कि यार गंगा जल ना थोड़ा सा और ले लो, पड़ोसी को भी दे देंगे। सो वन फॉर पड़ोसी, तो वन फॉर पड़ोसी यानी कि 2014, ओके। सो जून 2014 में लॉन्च हुई थी नमामि गंगे, राइट, ऐसे आपको याद रखना है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री जन धन योजना, यानी कि प्रधानमंत्री जो जन धन परियोजना आई थी, यानी कि योजना जो आई थी ये कब आई थी? 28 अगस्त 2014 को, ओके। क्यों ये आई थी? So opening a bank account of every citizen of India, यानी कि भारत के जो प्रत्येक नागरिक का बैंक खाता इसमें खोलना एम रखा गया था, ओके। और इस स्कीम के under accounts have been open on zero balance in the bank, right, post office and nationalise banks of the poor family of India, ठीक है। जितनी भी गरीब दो दर्जे के जो लोग थे ना, ओके, जो पुअर लोग थे, राइट, उनका जो अकाउंट खोला गया है ना वो जीरो अकाउंट पे भी खोला गया है, यानी कि जीरो बैलेंस पे भी खोला गया था, ठीक है। क्या इसका स्लोगन था? तो मेरा खाता भाग्य विधाता, राइट। अब हम इसे कैसे याद रखेंगे कि 28 अगस्त 2014 को आया था, तो देखिए अब यहाँ पे क्या लिखा है, प्रधानमंत्री जन धन योजना, ठीक है। जन का धन यानी कि जो लोगों का धन है ना, तो उसको आगे क्या करेंगे, ये आगे और बढ़ाएंगे। तो बस हमें कैसे ध्यान रखना है कि लोगों का जो खाता है ना, हमें बस रिलेट करना है याद करने के लिए, ओके, कि लोगों का जो खाता है आगे उसको और बढ़ाएंगे। तो आगे से हो जाएगा अगस्त, और कितना बढ़ाएंगे तो ये दो गुना करेंगे, तो दो गुना करेंगे तो फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, ओके। सो 2014 में आया था और 28 अगस्त को, ठीक है। तो इस तरीके से रिलेट करके आपको ये भी स्कीम याद रखनी है। नेक्स्ट है अब पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, ये आई थी 25 सितंबर 2014 को for skill development in urban and rural area, यानी कि शहरी और जो ग्रामीण क्षेत्र में कौशल यानी कि स्किल को डेवलप करने के लिए ये योजना आई थी। कैसे हमें याद रखना है, तो आप यहाँ पर देख रहे हो ना क्या लिखा है, पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय 25 सितंबर 2014, तो ये भी 2014 की है, ओके। सो देखिए यहाँ पे क्या लिखा है ना, दीनदयाल, तो देखिए अंत्योदय, अंत्योदय यानी कि अंत, ठीक है। तो देखिए 25 साल के, कैसे हमें ध्यान रखना है, 25 साल के जितने भी सभी बच्चे हैं ना, तो वो क्या कह रहे हैं प्रधानमंत्री से, अरे प्रधानमंत्री जी अब हम पे भी दया करो, हमारा भी जो दुख है ना हमारे ऊपर अंत करो, नौकरी वोकरी कुछ दे दो, अंत करो, ठीक है। तो अंत करो 25 सितंबर यानी कि 25 साल के सभी जन कह रहे हैं, ठीक है। तो 25 सितंबर 2014 को लॉन्च हुआ पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना। अंत्योदय यानी कि अंत करो, दया करो, सो दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है मेक इन इंडिया, ये भी 25 सितंबर 2014 को ही आया था। नरेंद्र मोदी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, इन्होंने इसको लॉन्च किया under the ministry of finance, ठीक है। क्यों ये आया? To encourage companies from different countries to set up their industry in India by giving tax exemption in India. Okay, so देखिए जितने विभिन्न जो कंट्रीज हैं, ओके, उनकी जो कंपनियां वो स्थापित कर सकते हैं, ओके, तो स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित किया और इसके बदले में ना भारत जो है उन्होंने क्या कहा कि हम आपको कर में थोड़ा सा छूट दे देंगे, ठीक है, लेकिन आप जो है अपनी कंपनी इस्टेब्लिश करो इंडिया में आके, ठीक है। हम इसे कैसे याद रखेंगे, तो हम ना ऊपर वाले से रिलेट करेंगे। सो देखिए जो जन है यानी कि जो 25 साल के युवा हैं वो कह रहे हैं हमारे दुखों का अंत करो तभी तो इंडिया मेक इन इंडिया बनेगा। ओके, तो ये भी डेट बिल्कुल सेम है 25 सितंबर 2014 को, राइट। नेक्स्ट है अब पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना, ओके, और ये लॉन्च हुई है 20 नवंबर 2014 को to provide electricity to the rural farmers and non farmers of India. Okay, तो जितने भी जो ग्रामीण जो किसान हैं और जो किसान नहीं भी हैं तो उनको कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई थी 20 नवंबर 2014 को, ठीक है। सो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है ना, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना। ग्राम ज्योति, ग्राम मतलब क्या हो गया, गांव, ठीक है, गांव में ज्योति पहुंचाना है तो ज्योति मीन्स क्या हो गया, वैसे भी इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ठीक है। तो देखिए गांव वाले यही चाहेंगे ना कि हमारे घर भी ज्योति आ जाए, क्योंकि उनके पास कोई भी अदर वे नहीं होता है, ठीक है। तो अब तो तब भी हर जगह लाइट है गांव वगैरह में भी, तो हमें बस कैसे याद रखना है कि ग्राम ज्योति यानी कि वो क्या चाहते थे कि हमारे गाँव में भी ज्योति आ जाए, ओके। तो वो यही चाहते थे बस इतनी ज्योति आ जाए कि एक बल्ब जल जाए, ठीक है। तो बस यानी कि 20, तो बस इतनी लाइट आ जाए, क्योंकि भाई कोई और रास्ता उनके पास नहीं है इलेक्ट्रिसिटी का, है ना। तो बस ऐसे याद रखना है कि वो ये चाहते थे कि बस लाइट आ जाए किसी तरह, क्योंकि उनके पास कोई और वे नहीं था लाइट लाने का, गवर्नमेंट ही ला सकती थी। सो नो वे, सो नवंबर, बस सो 20 नवंबर 2014, तो ये भी 20 नवंबर 2014 को आया था, ठीक है। तो इस तरीके से रिलेट करके आपको ये भी याद रखना है, ओके। सो देखिए ये जो वीडियो है ना आपको बहुत अच्छे से देखना है कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाना तो यहाँ से गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से ये वीडियो बनाया है आपके लिए, ओके। बहुत ज़्यादा टाइम लगा है तो ऑब्वियसली क्वेश्चन आएगा यहाँ से तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, ओके। नेक्स्ट है अब देखिए स्वच्छ भारत अभियान, तो ये कब लॉन्च किया गया, 2 अक्टूबर 2014 को, to end the problem of open defecation in India, ठीक है। तो भारत में जो खुले में शौच की समस्या थी उसको समाप्त करने के लिए इसको लेके आया गया स्वच्छ भारत अभियान।
सो देखिए ये तो ईजिली याद हो जाएगा। तो देखिए स्वच्छता की सबसे ज़्यादा बात ना गांधी जी करते थे, ठीक है। कौन करता था? गांधी जी। तो उनके बर्थडे वाले दिन ही लॉन्च किया गया 2 अक्टूबर 2014 को, ठीक है। तो जैसे ही मोदी जी आए ना 2014 में, तो उन्होंने फिर स्वच्छता के लिए भी काम किया, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको, ये भी गांधी जी के बर्थडे वाले दिन लॉन्च किया गया 2 अक्टूबर 2014 को। टारगेट क्या आता है इसका? तो eradicating open defecation in India by 2019, right. अब देखिए इसी वाली स्कीम से रिलेट करके हमें ये भी याद रखना है कि संसद आदर्श ग्राम स्कीम, ओके, ये कब आया था? सो 11 अक्टूबर 2014 को for the modern development of rural areas of India. तो भारत के जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनका आधुनिक विकास के लिए, okay. And the village adopted by prime minister Narendra Modi under S A G Y is Jayapur Banaras, ठीक है। तो कौन सा विलेज अडॉप्ट किया गया इसके लिए सबसे पहले? तो जयापुरा बनारस का, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे क्या लिखा है ना, 11 अक्टूबर 2014, तो हमें कैसे याद रखना है ना, आदर्श ग्राम स्कीम। तो हमें ना आदर्श उठाना है, आदर्श ग्राम स्कीम, ठीक है। सो देखिए स्वच्छ भारत अभियान किससे रिलेटेड था मेनली? तो देखिए गांधी जी चाहते थे सब कुछ स्वच्छ रखना, ओके, आसपास का सारा एनवायरनमेंट वो स्वच्छ चाहते थे, क्लीननेस चाहते थे। तो गांधी जी को ना आदर्श भी माना जाता है, ठीक है। तो देखिए गांधी जी को आदर्श माना जाता है और वो पूरे इंडिया में ना उनके जैसा बस एक ही इंसान था, कोई दूसरा उनके जैसा हुआ ही नहीं, तो एक ही इंसान था। तो 11 अक्टूबर, ठीक है, सो 2 से 11 अक्टूबर, राइट। सो संसद आदर्श ग्राम स्कीम ये कब आई? 11 अक्टूबर 2014 को, राइट। नेक्स्ट देखिए इंद्रधनुष स्कीम, ओके, और ये कब आया? 25 दिसंबर 2014 को, to provide 90% full vaccination coverage to children up to 2 years and pregnant women in the country, okay. तो जितनी भी प्रेग्नेंट वुमेन थी कंट्रीज में, ओके, उनको वैक्सीनेशन देना और जो भी उनके बच्चे थे 2 साल तक, तो उनको भी वैक्सीनेशन देने का ये टारगेट रखा गया था, ठीक है। यानी कि 90% तक फुल वैक्सीनेशन का इसमें टारगेट रखा गया। अब आप देखिए यहाँ पर इंद्रधनुष स्कीम की बात हो रही है, तो देखिए इंद्रधनुष में क्या होता है कि 7 कलर्स विजिबल होते हैं, ठीक है। और ऐसे ही जो कलर्स होते हैं ना, जो कलरफुल चीज़ें होती हैं, हम कब यूज़ करते हैं? जब क्रिसमस होता है, है ना। तो क्रिसमस फेस्टिवल जो सेलिब्रेट किया जाता है उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स यूज़ होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट लाइटिंग यूज़ होती है। बस आपको ऐसे ही ध्यान रखना है, इंद्रधनुष में भी कलर होता है और जो क्रिसमस डे सेलिब्रेट किया जाता है ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को, उस दिन भी लाइटिंग होती है बहुत ज़्यादा, है ना, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। सो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को ही आया था इंद्रधनुष योजना, और अब तो इसकी बहुत सारे पार्ट्स भी आ चुके हैं, आई मीन कई सारे पार्ट्स आ चुके हैं, 2.0, ओके, इस तरीके से। सो नेक्स्ट है प्रधानमंत्री पहल योजना, राइट। तो ये कब आया था? फर्स्ट जनवरी 2015 को, ठीक है। अब देखिए यहाँ से 2015 की स्टार्ट हो गई। Across India to transfer the subsidy money on cooking gas directly to people's account, यानी कि जो भी ये सब्सिडी दे रहे थे कुकिंग गैस पे, डायरेक्टली जो लोग हैं उनके बैंक अकाउंट में पहुंच जाए, तो उससे रिलेटेड ये स्कीम था, ठीक है।
Initiative means direct transfer benefit, यानी कि प्रत्यक्ष हस्तांतरित लाभ, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए कैसे याद रखेंगे, तो देखिए प्रधानमंत्री पहल योजना, ओके। तो जैसे ही 2015 आया प्रधानमंत्री ने एक नई पहल कर दी, ओके। तो देखिए नई पहल उन्होंने कब करी, जब न्यू ईयर आया, तो 1 जनवरी को, ठीक है, 1 जनवरी को पहल कर दी और ना पहल करके अपना पैर धर दिया। तो देखिए पैर धरने को ना यानी कि रखना भी बोला जाता है, धर दिया, तो पैर धरा यानी कि 15, पैर धरा 15, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। तो प्रधानमंत्री ने नई पहल कब शुरू करी, 1 जनवरी को, न्यू ईयर के दिन अपना पैर धरा, तो 1 जनवरी 2015, ठीक है, पैर धरा 15, राइट। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। तो प्रधानमंत्री पहल योजना, तो ये आपको ध्यान रखना है। अभी आगे इससे रिलेटेड भी हम पढ़ेंगे, ओके। तो 1 जनवरी 2015 से स्टार्ट हो गया प्रधानमंत्री पहल योजना, ठीक है। नेक्स्ट है आप देखिए save the girl child educate the girl child, ये कब आया, तो ये आया 22 जनवरी 2015 को, to improve welfare services for girl, okay. तो लड़कियों के लिए कल्याण सेवाओं में सुधार करने के लिए। अब यहाँ पर बात हो रही है save the girl child, okay. तो देखिए गर्ल को सेव भी करना है और उसको एजुकेट भी करना है, तो ना दो दो चीज़ें करनी है, यानी कि जो गर्ल्स जन है, क्या है, गर्ल्स जो जन है, ओके, उनको एजुकेट भी करना है और, और पढ़ाना भी है। तो देखिए प्रधानमंत्री मोदी ने पहल करी 1 जनवरी को, उसके बाद ना उन्होंने क्या कहा कि आप कुछ गर्ल्स के लिए भी काम करेंगे, ठीक है, तो गर्ल चाइल्ड के लिए भी काम करेंगे। सो दो दो, ओके, सो एजुकेट भी करा जाएगा और उन्हें सेव भी किया जाएगा गर्ल्स जन को, सो 22 जनवरी 2015 को, ठीक है, ओके। सो ऐसे आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट है आप देखिए Sukanya Samriddhi a small saving scheme, एक स्मॉल सेविंग स्कीम है सुकन्या समृद्धि, ओके। ये भी 22 जनवरी 2005 को ही लॉन्च किया गया, to secure the future of India की डॉटर्स, ठीक है। तो इंडिया की जो डॉटर्स हैं उनका फ्यूचर सिक्योर करने के लिए। अब आप देखो यहाँ भी गर्ल की बात हो रही है और सुकन्या भी किसी गर्ल का ही नाम है, ओके। तो सुकन्या समृद्धि में सेविंग्स गर्ल्स के लिए, तो दोनों ही जो है स्कीम्स लॉन्च की गई 22 जनवरी 2015 को, ठीक है। गर्ल चाइल्ड के सेव करने की बात की गई, एजुकेट करने की बात की। अब एजुकेट कैसे करेंगे, जब तक सेविंग नहीं होगी एजुकेट कोई कैसे करेगा, ठीक है। So Sukanya Samriddhi a small saving scheme, ये भी दोनों ही स्कीम्स लॉन्च की गई 22 जनवरी 2015 को, ओके। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है one stop centre scheme, okay, और ये लॉन्च किया गया 1 अप्रैल 2015 को under the ministry of women and child development to support women affected by violence, ठीक है। सो देखिए हिंसा से प्रभावित जो वुमेन्स थी उनका समर्थन करने के लिए इसको लॉन्च किया गया वन स्टॉप सेंटर स्कीम, ठीक है। तो स्टॉप करो वॉयलेंस को, ठीक है। अब कोई कह रहा है वॉयलेंस ना इंडिया से पूरा खत्म हो गया, तो आप करोगे क्या यार, क्या मजाक कर रहा है, क्या मुझे फूल बना रहा है, है ना। तो अप्रैल फूल कहते हैं ना, 1 अप्रैल को अप्रैल फूल बनाते हैं। कोई आपसे कहे वॉयलेंस खत्म हो गया तो कहोगे यार फूल बना रहा है, है ना। सो 1 अप्रैल 2015 को लॉन्च किया गया one stop centre scheme, right. Next है उजाला स्कीम जो 1 मई 2015 को लॉन्च किया गया to provide LED bulb at affordable rate in rural areas of India, ठीक है।
सो देखिए इलेक्ट्रिक बल्ब्स बांटे गए, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक बल्ब्स बांटने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई, उजाला स्कीम, ओके। तो उजाला हो जाएगा कब, जब एलईडी बल्ब मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए जब एलईडी बल्ब मिल जाएगा, ओके, रूरल एरियाज को, तो उनको ना एक पास नहीं बैठना पड़ेगा, यानी कि एक में नहीं बैठना पड़ेगा। कैसे में ध्यान रखना है, उन्हें एक में नहीं बैठना पड़ेगा, ठीक है। सो देखिए मेनली क्या होता था ना, मेनली गांव वगैरह में कि लाइट वगैरह नहीं होती थी तो सब लालटेन जलाते हैं, कैंडल जलाते हैं और उसी के पास बैठ के आसपास अपना काम करते हैं, ठीक है। तो जैसे ही उजाला यानी कि एलईडी के थ्रू एक बल्ब लगा दिया, रोशनी हो गई, ओके, तो सब अपना काम कर सकेंगे, है ना। तो किसी को एक पास बैठने की ज़रूरत नहीं है, ओके, एक लाइट में बैठना नहीं पड़ेगा, अब हर जगह बल्ब लगा सकते हैं, यानी कि एक में नहीं बैठना पड़ेगा। सो एक मई 2015, ठीक है। सो एक मई 2015 को उजाला स्कीम भी लॉन्च की कर दी गई, किस लिए, एलईडी बल्ब के लिए, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ये लॉन्च किया गया 9 मई 2015 को for the people and deprived people, ठीक है। तो गरीब और वंचित लोगों के लिए इसको लॉन्च किया गया। बेनिफिशरी को for people in the age group of 18 से 15 ईयर, तो बेनिफिशरी इसमें कौन था, 18 से 50 साल के एज ग्रुप के जो लोग हैं, ठीक है। तो कैसे अब हम इसे याद रखेंगे ना, तो आप देखो यहाँ क्या लिखा है ज्योति बीमा योजना। तो ज्योति से कहा जा रहा है ज्योति ना तुम बीमा ले लो, तो ज्योति क्या बोल रही है, नहीं मुझे बीमा नहीं चाहिए, नो मुझे बीमा नहीं चाहिए, मेरे को बीमा नहीं चाहिए, ठीक है। तो नो यानी कि नो और मे यानी कि मे, यानी कि नौ में। और वो ऐसे क्यों बोल रही है, क्योंकि वो कह रही है ना मेरे पास कोई पेन ड्राइव नहीं है कि बीमा लेने के बाद मैं उसकी सॉफ्ट कॉपी इसमें सेव कर सकूँ, ओके। आपने तो सब डिजिटल कर दिया, ओके, तो मुझे कोई हार्ड कॉपी तो मिलेगी नहीं। तो उसने क्या बोल दिया कि मुझे बीमा नहीं चाहिए, नो मेरे को बीमा नहीं चाहिए, वरना मैं पेन ड्राइव में है नहीं मेरे पास तो मैं सॉफ्ट कॉपी कहाँ रखूँगी। तो पेन ड्राइव यानी कि पेन ड्राइव 15, ओके, सो 2015, सो 9 मई 2015 को प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना लॉन्च की गई, ठीक है। अभी बीमा से ना नेक्स्ट भी, भी स्कीम आएगी और उसकी भी सेम डेट है, ठीक है। तो नेक्स्ट है देखिए अटल पेंशन योजना। अब देखिए पीछे हमने पढ़ा ज्योति बीमा योजना, अब ज्योति से कह रहे हैं अच्छा ठीक है ऐसा करो तुम अटल पेंशन ले लो, तो कह रही है नहीं मुझे अटल पेंशन भी नहीं चाहिए, नहीं चाहिए भैया, ओके। सो इसको लॉन्च किया गया under the ministry, union ministry of finance. तो 9 मई 2015। इसमें क्या था, to provide guaranteed monthly pension to all Indians after the age of 60 years, ठीक है। तो 60 साल के बाद ना गारंटीड उनको पेंशन दिया जाएगा जितने इंडियंस हैं उनको, ठीक है। तो इसमें भी थोड़ा थोड़ा आपको पैसा जमा करना होता है। अब यहाँ पर बात हो रही है अटल पेंशन योजना, तो ये भी 9 मई 2015। अगला है प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, ठीक है, सुरक्षा बीमा योजना। फिर से ज्योतिष कह रहे हैं ज्योति तुम सुरक्षा बीमा योजना ले लो, वो बोली मैं ये भी नहीं लूँगी, मैं सुरक्षा कर ही नहीं पाऊंगी, मेरे पास पेन ड्राइव ही नहीं है, ठीक है। सो ज्योति बीमा योजना हमने पढ़ी, अटल पेंशन योजना पढ़ी, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना पढ़ा, ये तीनों ही 9 मई 2015 को लॉन्च की गई थी, ठीक है। तो ऐसे ना आपको ध्यान रखना है। और ये जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है ना, तो भारत के जो विभिन्न भागों में सभी को समान रूप से स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिए इसको लॉन्च किया गया था, ओके। तो बेनिफिट किसको मिलने वाला है, for people in the age group of 18 to 17 years, right, okay. Next है अब स्मार्ट सिटी मिशन जो 25 जून 2015 को लॉन्च किया गया।
Okay, to transfer 100 city of India into smart city launch किया नरेंद्र मोदी जी ने। प्रधानमंत्री आवास योजना, ओके, और ये भी लॉन्च किया गया ट्वेंटी फिफ्थ जून 2015 को। अमृत योजना, ओके, और ये भी लॉन्च किया गया 25 जून 2015 को। तीनों की डेट बिल्कुल सेम है। ओके, अब आप यहाँ पर देखिए स्मार्ट सिटी मिशन लिखा है, तो कैसे इसे हम याद रखेंगे, तो आप यहाँ पर देख रहे हो स्मार्ट सिटी, ठीक है, तो कुछ ना स्मार्ट सिटी को सेलेक्ट किया गया, यानी कि कुछ जोन को सेलेक्ट किया गया, तो जोन यानी कि जून, ठीक है, सो जून हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए कुछ स्मार्ट सिटीज़ को सेलेक्ट किया गया ताकि वहाँ पर आवास बना सके, सो प्रधानमंत्री आवास, ठीक है, आवास बना सके, ओके, ताकि जो लोग रेंट पे रहते हैं ना तो बार बार उनको रेंट की पर्ची ना कटवानी पड़े, तो पर्ची यानी कि 25 जून, ओके। इससे क्या होगा ना कि वो लोग आराम से अपनी ज़िंदगी ना थोड़ी सी अमृत की तरह गुजार पाएंगे, ठीक है, अमृत की तरह गुजार पाएंगे, और जो भी थोड़े पैसे बचे रहेंगे तो किस में लगा देंगे, अपने जीवन को अटल बनाने में, ठीक है। तो तीनों की डेट बिल्कुल सेम है, 25 जून 2015, ओके, एंड पच्चीस जून 2015 एंड 25 जून 2015, ठीक है। अब ये प्रधानमंत्री आवास योजना जो है इसमें क्या है, to provide affordable housing to the weaker section of the society, right. And Amrit Yojana में क्या है, तो to provide water supply and sewage connection to every household. तो तीनों को आपस में रिलेट करके आपको ध्यान रखना है, ईजिली याद हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट है अब देखिए डिजिटल इंडिया प्रोग्राम, और ये लॉन्च हुआ फर्स्ट जुलाई 2015 को, okay. So to digitally empower India, Bharat को डिजिटल रूप से सशक्त बनाने के लिए मोटो क्या था इसका, पावर टू एम्पावर। अब डिजिटल इंडिया की बात हो रही है, ठीक है, तो डिजिटली हर चीज़ को आजकल बहुत प्रमोट किया जा रहा है, सब कुछ डिजिटल करो, ओके। सो देखिए इसे कैसे याद रख रहे हैं ना, अब देखिए इंडिया अगर डिजिटल हो जाएगा तो हर चीज़ में जो लोग होंगे इंडिया के उनको कर ज़्यादा देना पड़ेगा ना, कर ज़्यादा देना पड़ेगा, तो ऐसे आप ध्यान रखिए जीएसटी, ठीक है। जीएसटी कब आया था, फर्स्ट जुलाई को आया था, ठीक है। सो फर्स्ट जुलाई 2015 को डिजिटल इंडिया प्रोग्राम लॉन्च किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है आप प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, और ये आया था 15 जुलाई 2015 को, okay, under the ministry union ministry of skill development and entrepreneurship to provide industry related skill training to Indian youth. Tagline क्या आती है इसकी, कौशल भारत। तो कैसे इसे याद रखेंगे, ओके। सो देखिए यहाँ पर बात हो रही है प्रधानमंत्री कौशल विकास, ठीक है, तो कौशल का विकास करना है, स्किल का विकास करना है, ओके। सो देखिए स्किल का विकास करने के लिए ना गवर्नमेंट कुछ यूथ को सेलेक्ट करेगी, तो यूथ अपने स्किल्स को दिखाने के लिए ना, आप मान लो कि उनको अपनी स्किल्स दिखानी है, तो वो अपनी स्किल्स दिखाने के लिए ना कैसे लेके जाएंगे चीज़ों को, अपना जो बायोडेटा है कैसे ले जाएंगे, डिजिटली शो करेंगे। तो डिजिटल शो करने के लिए ना वो हार्ड कॉपी नहीं ले गए, वो ना पेन ड्राइव में ले गए। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, पेन ड्राइव में ले गए, ठीक है। तो पेन ड्राइव यानी कि 15 और ये भी 2015, ठीक है। सो 15 जुलाई 2015 को लॉन्च किया गया कौशल विकास योजना, 15 पेन ड्राइव, 15 पेन ड्राइव, ओके। ऐसे आपको ध्यान रखना है। डिजिटल इंडिया के बाद क्या लॉन्च किया गया, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, एक इंपॉर्टेंट स्कीम, ओके। नेक्स्ट है अब नई मंजिल योजना, ओके, और इसको लॉन्च किया गया 8 अगस्त 2015 को to help people drop out students from minority communities. So अल्पसंख्यक समुदाय के स्कूल छोड़ने वाले छात्रों की मदद करने के लिए। ओके, सो नई मंजिल योजना यहाँ पर लिखा है ना, तो देखिए अगर किसी को नई मंजिल तक पहुँचाना है, ओके, तो देखिए उसको ना थोड़ा सा अपग्रेड करना पड़ेगा, ठीक है। तो चाहे वो किसी की हेल्प से अपग्रेड हो, तो बस हमें कैसे याद रखना है कि किसी को अगर आप न-, नई उसकी मंजिल तक पहुंचाना चाहते हो तो आपको हेल्प करनी पड़ेगी। कैसे हेल्प करोगे? हाथ आगे बढ़ा के। कैसे हेल्प करोगे? हाथ आगे बढ़ा के। आप उसको हाथ दोगे और आप क्या बोलोगे, चलो मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम आगे बढ़ो, तुम अपनी मंजिल तक पहुँचो, मैं तुम्हें आगे और बढ़ाऊंगा। तो हाथ आगे बढ़ाना पड़ेगा, तो हाथ आगे यानी कि 8 आगे अगस्त, ओके, सो 8 अगस्त को इसको भी लॉन्च किया गया, ठीक है। नेक्स्ट है सहज योजना, ओके, और सहज योजना को लॉन्च किया गया 30 अगस्त 2015 को, ठीक है। सहज योजना की बात हो रही है तो इसमें ना to provide online facility of new LPG connection. So जो भी न्यू एलपीजी कनेक्शन अगर कोई लेता है तो इसमें ऑनलाइन फैसिलिटी आपको दी जाएगी। अब यहाँ पर बात हो रही है सहज योजना की, ठीक है, तो सहज यानी कि पहुँच, ठीक है। तो देखिए कैसे हम याद रखेंगे सहज, ठीक है। तो देखिए जैसे ही जैसे मंथ का लास्ट आता है ना तो सारी सेविंग सैलरी खत्म हो जाती है, है ना। सहज तो महीने के लास्ट तक आते आते हम सहज नहीं रह पाते हैं, क्यों? क्योंकि सेविंग्स खत्म हो जाती है तो महीने के लास्ट में आगे आते आते, ओके, तो हम सोचते हैं आगे का कैसे चलेगा, फिर सोचते हो चलो यार पान चला लूँ क्या, पान का ठेला, तो पान इसमें भी कैसे याद रखना है, पान यानी कि पंद्रह, पान पंद्रह, ओके, तो पान पंद्रह, तो क्या हो जाएगा सहज योजना 30 अगस्त 2015 को, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से रिलेट करके आपको ध्यान रखना है, ओके। जैसे रिलेट हो जाए हमें वैसे याद रखना है, क्योंकि हमें बस याद रखने से मतलब है, ठीक है, कि हम एग्जाम में क्वेश्चन आए तो सही कर जाएं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अब गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम यानी कि स्वर्ण मुद्रीकरण योजना। इसको लॉन्च किया गया 5 नवंबर 2015 को to reduce the import of gold into India by using about 20,000 tons of gold lying idle with household and other institution for productive purposes, यानी कि उत्पादक उद्देश्य के लिए जो घर और अन्य संस्थानों में निष्क्रिय पड़े लगभग 20,000 टन सोने का उपयोग करके भारत में सोने के आयात को कम करना है, ठीक है। अब आप देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम, ठीक है। तो इंडिया गोल्ड के मोनेटाइजेशन को क्या कर रही है, आगे बढ़ा रही है। तो हमें कैसे याद रखना है, आगे बढ़ा रही है, ठीक है। तो वो क्या चाह रही है ना, गोल्ड की पहुंच ना आगे बढ़े, गोल्ड की पहुंच और बढ़े, ओके, और कई सारे नए रास्ते निकल के आए, यानी कि नए वे निकल के आए। तो नए वे यानी कि नवंबर, पहुंच यानी कि 5, ओके। अब ये भी 5 2015, सो 5 नवंबर 2015 को लॉन्च किया गया था गोल्ड की monetisation scheme. Startup India scheme, और इसको लॉन्च किया गया है 16 जनवरी 2016 को to promote business and new startup. तो व्यापार और नए स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए अनाउंसमेंट हुआ था इसका अगस्त 2015 में, ओके।
Under the ministry of commerce and industry. अब यहाँ पर बात हो रही है स्टार्टअप इंडिया स्कीम की, ठीक है। तो देखिए इंडिया में जो नए नए स्टार्टअप्स को अगर प्रमोट किया जाएगा तो गवर्नमेंट के लिए भी फ़ायदा है और जो उन स्टार्टअप को चलाएगा, ठीक है, जो उन स्टार्टअप को लेके आएगा उसके लिए भी फ़ायदा है। फिर हर प्रॉब्लम्स ना सॉल्व हो जाएगी, चाहे वो किसी भी जन की हो, ओके। नए नए आइडियाज़ मिलेंगे तो प्रॉब्लम देखिए सॉल्व, तो हमें ऐसे याद रखना है सॉल्व यानी कि सॉल्व सोलह, ओके, सोलह जनवरी दो हज़ार सोलह, ठीक है। जन तो जन जो है ना उनको भी फ़ायदा होगा नए स्टार्टअप से और गवर्नमेंट को, तो सोलह जनवरी दो हज़ार सोलह ऐसे आपको ध्यान रखना है, ओके। नेक्स्ट है सेतु भारतम योजना, और ये भी आया था चार मार्च दो हज़ार सोलह को, to free all national highways from railway crossing, okay. So railway crossing से सभी राष्ट्रीय राजमार्गों को मुक्त करने के लिए ये योजना आई थी, सेतु भारतम योजना। अब देखिए आजकल आपने भारत में बहुत ज़्यादा न्यूज़ सुनी होगी, ये ब्रिज टूट गया अचानक से, ओके, ये ब्रिज टूट गया, तो बस हमें ऐसे ध्यान रखना है सेतु मतलब क्या होता है, ब्रिज होता है, ठीक है। तो कोई भी ब्रिज आजकल क्यों टूट जा रहा है, क्योंकि वो बिल्कुल चरमर हो चुका है, फिर भी लोग उस पर चले जा रहे हैं, उस पर घूमे जा रहे हैं, टहले जा रहे हैं, तो चरमर हो चुका है, ठीक है। चरमर यानी कि चार मार्च, ठीक है। तो अब क्या है ना, उसको एक ही उसका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है कि उसको सही किया जाए या तो नया बनाया जाए, ठीक है। तो सॉल्व किया जाए प्रॉब्लम, तो सॉल्व इससे भी सोलह, तो सॉल्व सोलह, ठीक है। सो चार मार्च दो हज़ार सोलह को लॉन्च किया गया सेतु भारतम योजना को भी, ठीक है। ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अब प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, और ये आया है फर्स्ट मई दो हज़ार सोलह को, to provide the free LPG gas connections to women below the poverty line. तो गरीबी रेखा से नीचे की महिलाओं को मुफ्त एलपीजी गैस कनेक्शन देने के लिए, ठीक है। अब आप देखिए उज्ज्वला लिखा है ना, तो उज्ज्वला यानी कि उजाला, तो घर में हमारा उजाला किससे होता है, एक माँ से हमारा घर में उजाला रहता है, तो ऐसे आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये महिलाओं के लिए है, ठीक है। तो उनको उनको एलपीजी गैस मिल गया ना तो उजाला आ गया और, ठीक है। तो घर में एक माँ ही है जिसके रहने से बहुत ज़्यादा उजाला होता है, तो कैसे आपको ध्यान रखना है कि एक माँ ही है, ठीक है। तो एक माँ ही है जिसके रहने से घर में उजाला रहता है, क्योंकि वो हर प्रॉब्लम सॉल्व कर देती है, हर प्रॉब्लम का उसके पास सॉल्यूशन होता है। तो एक माँ यानी कि एक माँ सॉल्व यानी कि सॉल्यूशन सोलह, सो दो हज़ार सोलह, ओके। सो एक मई दो हज़ार सोलह को आया था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ठीक है। उज्ज्वला यानी कि उजाला हो जाता है घर में एक माँ के रहने से, ठीक है। ऐसे आपको रिलेट करके ध्यान रखना है, ओके। नेक्स्ट है अब देखिए उड़ान स्कीम, ओके। और ये उड़ान स्कीम आई थी इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार सोलह को। उड़ान का मतलब है उड़े देश का आम नागरिक, under the ministry ministry of civil aviation. क्या था एम इसका? To make air travel affordable and easy for the common people, यानी कि जो आम लोग हैं उनके लिए हवाई यात्रा सस्ती और आसान बनाने के लिए, ठीक है। अब आप यहाँ पर देख रहे हो किसकी बात हो रही है, कॉमन मैन की उड़ान की, ओके। तो देखिए जो भी कॉमन मैन है ना, तो हम लोग मेनली क्या यूज़ करते हैं, ऑटो का यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या है, कॉमन मैन है, ऑटो का यूज़ करते हैं, ओके। तो ऑटो यानी कि अक्टूबर, राइट। तो कॉमन मैन के लिए है उड़ान स्कीम, क्योंकि वो हमेशा ऑटो का यूज़ करता है, तो अक्टूबर। तो जब भी हमें मौका मिलेगा प्लेन में बैठने का तो हमारी सोल खुश हो जाएगी ना, तो जो भी कॉमन मैन है उसकी सोल बिल्कुल खुश हो जाएगी। तो सोल यानी कि 2016, ओके। अब प्लेन में बैठ के इतने ज़्यादा खुश हैं, सोल इतनी खुश हो रही है कि एक दूसरे को गले लग रहे हैं, किस कर रहे हैं, ओके। तो किस यानी कि 21 अक्टूबर, ओके। सो 21 अक्टूबर 2016 को आई थी उड़ान स्कीम, राइट। हमें याद करने के लिए इस तरीके से रिलेट किया गया है, अदरवाइज आपको नहीं लेना है, राइट। नेक्स्ट है देखिए प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना, यानी कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना जो है ये आई थी 4 मई 2017 को। ये एक पेंशन स्कीम है for senior citizens age 60 years and above, यानी कि जो सीनियर सिटीजन्स हैं, ओके, जो वरिष्ठ नागरिक हैं 60 साल से ऊपर, यानी कि 60 साल या 60 साल से ऊपर के जो लोग हैं उनके लिए ये पेंशन स्कीम थी। अब आप यहाँ पर देख रहे हो क्या लिखा है, व्यय वंदना योजना, ओके, व्यय वंदना। अब देखिए व्यय वंदना से हमें कैसे याद रखना है ना कि सबसे ज़्यादा व्यय यानी कि खर्च हम कब कर देते हैं, जब हम बिल्कुल खतरे में आ जाते हैं। जब हमारे पास अचानक से खतरा आ जाता है तो हम उस खतरे से निकलने के लिए कितना भी खर्च करना हो खर्च कर देते हैं। तो चारों तरफ से जब खतरा आता है तो खर्च कर देंगे। तो बस आपको याद रखना है चारों में अगर खतरा आ जाएगा ना तो सबसे पहले हम व्यय करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो चारों में खतरा यानी कि 4 मई 2017, ओके। तो इस तरीके से आपको रिलेट करना है कि जैसे ही खतरा आएगा पूरा व्यय कर देंगे, राइट, ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है अब देखिए प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना, और ये योजना आई थी 1 जनवरी 2017 को for the welfare of pregnant and lactating women, यानी कि गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के कल्याण के लिए ये योजना आई थी। अब आप देख रहे हो ना यहाँ पे क्या लिखा है, मातृत्व वंदना योजना, ओके। तो हमें अपनी माता को ना सबसे पहले वंदना करना चाहिए, राइट। हमें अपनी माता यानी कि मातृत्व, हमारी जो माता है ना उनका वंदना करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि वही एक ऐसी जननी है, अब माता हमारी जननी है ना, तो वही एक ऐसी जननी है जो हमें हर खतरे से बचाती है, ओके। तो देखिए हमें कभी भी चोट वगैरह लगती है तो सबसे पहले याद करते हैं, ओ मम्मी, अरे मम्मी बचाओ मम्मी, तो यही होता है ना, तो हमें वो सबसे पहले खतरे से बचाती है, ठीक है। तो एक हमारी जननी यानी कि हमारी माँ जो है हमें खतरे से बचाती है। जननी से हो गया जनवरी और खतरा यानी कि 17, सो ये योजना भी 1 जनवरी 2017 को आई थी, ओके। नेक्स्ट है आयुष्मान भारत योजना, और ये योजना आई थी 23 सितंबर 2018 को to provide basic health facilities to the economically weaker people in India, right. अब यहाँ पर बात हो रही है आयुष्मान भारत योजना की, ओके। तो भारत में देखिए जितने भी बच्चे 2018 यानी कि 18 साल के हैं ना, ओके, तो जैसे ही वो 18 साल के होते हैं तो सब लोग ना जितने भी बड़े लोग होते हैं वो उनको आयुष्मान देते हैं, आशीर्वाद देते हैं, ठीक है। तो 18 साल के हो जाते हैं तो उनको और आशीर्वाद देते हैं ताकि वो अपनी लाइफ में और अच्छा करें, ओके। आयुष्मान दिया सबने 18 साल के बच्चों को, तो 2018 सब यानी कि सितंबर, ताकि वो और तेज बने। तो तेज यानी कि 23, तो तेज 23, सो 23 सितंबर 2018।
को कौन सी योजना आई थी? आयुष्मान भारत योजना। ओके, तो इस तरीके से रिलेट करके आपको ये योजना भी याद रखनी है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना, और ये योजना आई थी फरवरी 2019 को to provide old age pension facility to the working class people of the unorganised sector. Okay, तो देखिए यहाँ पे अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात हो रही है। अब हमें कैसे याद रखना है, यहाँ पर आप देख रहे हो ना क्या लिखा है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। ठीक है, सो देखिए सबसे ज़्यादा श्रम कौन करता है? ओके, तो सबसे ज़्यादा श्रम कौन करते हैं? फेरी वाले करते हैं। ओके, तो हमें बस ऐसे ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा श्रम कौन करता है, जो फेरी वाले होते हैं, इधर से उधर जाते हैं, गली गली चिल्लाते हैं, ये ले लो वो ले लो, तो सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, श्रम करते हैं, उनके जैसा ना कोई नहीं करता। तो नो वन, तो नो वन, अब देखिए नो वन से नाइन वन, अब नाइन वन तो होगा नहीं, इट मीन्स वन नाइन होगा। ओके, सो फरवरी 2019 को आई थी प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन पेंशन योजना। ओके, नेक्स्ट है one nation one ration card, और ये योजना आई थी 2019 में to tackle the problem of food security. Okay, अब आप यहाँ पर देख रहे हो one nation one ration card की बात हो रही है, राइट। और देखिए वन नेशन और वन राशन कार्ड अगर आपके पास होगा ना तो देखिए आपको ना फ्री में भोजन मिल जाएगा, यानी कि फ्री में अनाज मिल जाएगा, एक भी नोट नहीं देना पड़ेगा। तो एक भी नोट नहीं, तो नोट से फिर हमने रिलेट कर दिया नोट यानी कि nine, so one nine two thousand nineteen. Okay, so देखिए जैसी योजना है ना तो उसी में से वर्ड को निकाल के हमें रिलेट करना है। अब यहाँ पर है one nation one ration card. Ration card के बारे में आप क्या जानते हैं कि फ्री में वो आपको अनाज वगैरह मिल जाएगा, उसका आपको पैसा नहीं देना पड़ेगा, यानी कि एक भी नोट नहीं देना पड़ेगा। एक से बन गया हमारा एक और नोट से नाइन, सो दो हज़ार उन्नीस में आई थी ये वाली योजना। ओके, नेक्स्ट है अटल भूजल योजना, और ये आई थी 25 दिसंबर 2019 को, ये भी to improve India's ground water management. ठीक है, तो ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट जो है उसको सही करने के लिए ये योजना आई थी, तो ये आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ये आई थी 26 मार्च 2020 को to ensure availability of ration to every citizen due to corona virus, यानी कि कोरोना वायरस के कारण प्रत्येक नागरिक को राशन की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए। ओके, सो आप देख रहे हो ना यहाँ पे क्या लिखा है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण। ओके, तो जो भी गरीब है ना तो उनके कल्याण के लिए आपको अन्न देना है, क्योंकि वो कोरोना वायरस में उन्होंने इतना चल लिया ना कि वो बिल्कुल पतले दुबले हो गए। तो कैसे याद रखना है ना कि जो गरीब हैं कोरोना वायरस में चल चल के ना वो इतने पतले हो गए, तो उनको अन्न की ज़रूरत है। ठीक है, तो क्या बोला जा रहा है ना कि उनको अन्न ना बस थोड़ा ही मत दो, उनको अन्न कितना चाहिए, टू मच चाहिए, मच अन्न चाहिए, बस नहीं चाहिए, टू मच चाहिए। तो बस यानी कि 2020, ओके, और मच यानी कि मार्च। ओके, और देखिए क्यों इनको मच चाहिए अन्न, क्योंकि उन पे भी चर्बी चढ़ानी है, क्योंकि वो पतले हो गए हैं। तो चर्बी 26, चर्बी 26, ठीक है। सो 26 मार्च 2020 को आया था प्रधानमंत्री गरीब अन्न योजना। अब देखिए 2020 भी आप याद कर सकते हैं क्योंकि उसी टाइम कोरोना वायरस सबसे ज़्यादा पीक पे चल रहा था 2020 में, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट से देखिए प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ये आई थी 10 सितंबर 2020 को। मोटो क्या था इसका? Reform performance and transformation in fishery sector to make India an excellent destination for fish and aquatic product and host the rural economy. Okay, अब आप यहाँ पर देखिए किसकी बात हो रही है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा, ठीक है। अब कोई इंसान है ना तो उसकी जो संपदा है, उसके पास जो प्रॉपर्टी है वो बस क्या है कि उसके पास सिर्फ मत्स्य है, एक मछली है, ठीक है। उसकी संपदा क्या है, एक मछली है, और वो भी कैसा है ना, गरीब टाइप है, तभी उसके पास सिर्फ मछली है और कुछ नहीं है। तो वो कह रहा है ना दूसरों से कि अगर इसको कुछ खाना वाना खिलाओ ना तो बस, तो इसको ना बस दस ही दाने देना। तो सबसे कह रहा है कि अगर जो भी इसको फीड कराए तो बस दस ही दाने देना, ठीक है। तो दस बीस, दस बीस, ठीक है, तो बस दस दाने देना। तो दस सितंबर 2020 को आई थी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, ठीक है। तो देखिए मत्स्य ही उसकी एक ही संपदा है, इसलिए उसको खाने का भी उसने क्या किया, थोड़ा सा कम कर दिया, क्योंकि पास उसके पास और कोई संपदा नहीं है, तो उसने बीस का दस कर दिया, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, ओके। अब देखिए 2021 की जो स्कीम्स है ना, तो इसको थोड़ा सा कहानी से रिलेट करके हम याद करने वाले हैं, ओके। और हम इसमें याद करेंगे इसका जो सन है, कौन से सन में आया था ये, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पहली योजना जो है Sarthak, okay, Sarthak cube, students and teacher holistic advancement through quality education, ये आई थी आठ अप्रैल 2021 को under the ministry ministry of education. Announcement हुआ था इस स्कीम का जुलाई 29 2020 को for the overall development of students and teachers through quality education, ठीक है। तो देखिए इसके साथ साथ ना 2021 की जो भी स्कीम्स आई थी इंपॉर्टेंट, ओके, उसे हम एक साथ रेट करके याद रखेंगे। कैसे याद रखेंगे कि ये 2021 में आई थी, तो सबसे पहले देखिए आगे जो आपको स्कीम्स देखने को मिलेंगी, तो देखिए अभी हमने पढ़ा सार्थक क्यू, ओके। तो देखिए सार्थक नाम का ना एक लड़का था, तो हमने इसकी कैसे कहानी बनाई कि सार्थक नाम का ना एक लड़का था, तो वो अपने मित्रों के साथ ना कहीं घूमने गया, वहाँ पे उसने कुछ आहार वगैरह खा लिया ना, तो जिससे उसके पेट में ना हाइड्रोजन गैस हो गई और वो रोने लगा। फिर तुरंत उसको पीएम केयर में लेके गए और पीएम ने ना अपनी गति दिखाते हुए उसको युवाओं को बुलाया, नए नए युवाओं को बुलाया कि देखो इसको क्या हुआ, ठीक है। तो युवा जो थे उसको आरोग्य धारा लेके गए, आरोग्य जहाँ पे कोई रोग ना हो, एक तरीके से हॉस्पिटल, ठीक है, तो उसको आरोग्य धारा लेके गए, जल्दी से उसको डेयरी प्रोडक्ट वगैरह खिलाया, ओके। तो वो फिर से पहले की तरह ना आत्मनिर्भर बन गया और क्या बोल रहा है, अरे वाह पीएम तो बिल्कुल श्रेष्ठ है, ओके। तो बहुत सिंपल सी कहानी है, ईजी वे में, ठीक है, थोड़ा सा इमेजिनेशन करते हुए आपको याद हो जाएगा। तो देखिए सार्थक, तो सार्थक क्यों, ओके, अपने मित्रों के साथ घूमने गया तो पीएम मित्र स्कीम, ओके। और क्या है, उसने वहां पर आहार खा लिया तो आहार क्रांति स्कीम, जिसकी वजह से उसके पेट में क्या हो गया, हाइड्रोजन गैस हो गई, सो हाइड्रोजन मिशन, ठीक है। तुरंत उसको पीएम केयर के पास ले गए तो PM care for children scheme, right. और पीएम ने गति दिखाई उसको देखते ही, तो प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना, ओके। उसके बाद क्या हुआ, प्रधानमंत्री ने गति दिखाते हुए नए नए युवा को बुलाया तो युवा प्रधानमंत्री स्कीम।
ठीक है। और युवा जो थे उसको आरोग्य धारा लेके गए, ओके, सो आरोग्य धारा, फिर क्या हुआ, वहाँ पे ले जाकर उसको डेयरी प्रोडक्ट दिए, तो डेयरी प्रोडक्ट यानी कि डेयरी शाकाहारी स्कीम, ओके। और फिर क्या हुआ, वो फिर से पहले की तरह आत्मनिर्भर बन गया, ओके। तो आत्मनिर्भर यानी कि आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। फिर वो क्या बोलने लगा सही होते ही, अरे वाह मेरे पीएम तो श्रेष्ठ हैं, तो पीएम श्रेष्ठ योजना। और ये सारी योजना आई थी 2021 को, ठीक है। तो ऐसे ना आपको ये वाली थोड़ी सी कहानी से रिलेट करके याद रखना है, ओके। तो हमने पढ़ा आहार क्रांति मिशन जो 13 अप्रैल 2021 को आई थी to spread awareness about accessible nutritious food, fruit and vegetables. फिर हमने पढ़ा युवा प्रधानमंत्री, ओके, जो ये स्कीम आई थी 29 मई 2021 को under ministry of education to train young writers of India, okay. फिर हमने पढ़ा पीएम केयर फॉर चिल्ड्रन, ये भी आई थी 29 मई 2021 को to financially help children orphaned after the corona epidemic, okay. फिर हमने पढ़ा नेशनल हाइड्रोजन मिशन जो 15 अगस्त 2021 को आया to promote India's energy security. फिर हमने पढ़ा प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना जो आई 15 अगस्त 2021 को, ये भी to provide employment opportunity to the young citizen of India, right. फिर हमने पढ़ा आरोग्य धारा 2.0 स्कीम जो 18 अगस्त 2021 को आई, ये भी under the ministry union ministry of health to increase the reach of Ayushman Bharat Jan Arogya Yojana, right. फिर हमने पढ़ा स्पिन योजना यानी कि strengthening the potential of India, okay. और ये योजना कब आई, 17 सितंबर 2021 को, ठीक है, to increase the income of potters. अब देखिए वहाँ पे ना स्पिन योजना हमने नहीं पढ़ी, तो वहाँ पे आप उसमें ऐड कर दीजिएगा कि देखिए जैसे उसने उसके जो उसके पेट में दर्द होने लगा, हाइड्रोजन गैस हुई, तो उसका सर घूमने लगा, स्पिन होने लगा, ठीक है। तो ये भी जो है 2021 में आई, ठीक है। तो ये वाली योजना मैं उसको वहाँ पे ऐड कर दूंगी, ठीक है। तो ये रह गया ऐड करना वहाँ पे, ओके। तो आपको ना ध्यान रखना है, राइट। अब हम देखिए 2021 की एक और योजना जो हमने पढ़ी थी, प्रधानमंत्री पोषण योजना, ओके, 29 सितंबर 2021 को आई और इसी का नाम फिर क्या हो गया था, ओके, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना। ऑब्जेक्टिव क्या था इसका, the central government has extended the mid day meal scheme for a period of 5 years 2021 to 22 to 2025 to 26 and has started the PM Poshan Yojana in its name, ठीक है। तो इसका नाम बदल दिया गया था फिर to provide free fruit to the children of all government schools in India, right. फिर पीएम मित्र स्कीम हमने पढ़ा 6 अक्टूबर 2021 को to develop the textile industry sector. फिर हमने पढ़ा डेयरी सहकारी स्कीम 31 अक्टूबर 2021 को to double the income of farmers, okay. फिर हमने क्या पढ़ा था, आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना, ये भी 2021 को आई to strengthen the health care infrastructure in India. फिर हमने पढ़ा पीएम श्रेष्ठ योजना, ये आई थी 6 दिसंबर 2021 को under the ministry union ministry of social justice and empowerment. ये क्यों आई थी, aim of providing quality education and opportunity to students belonging to scheduled caste category, okay. तो ये जितनी भी स्कीम्स थी 2021 की, हमने इसको एक कहानी के थ्रू ना हमने इसके सन को याद कर लिया है, ठीक है। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट अब हम पढ़ने वाले हैं 2022 के इंपॉर्टेंट स्कीम। सबसे पहला है स्माइल।
इसकी फुल फॉर्म है support for marginalised individual for livelihood and enterprise, जो लॉन्च की गई 12 फरवरी 2022 को under ministry of social justice and empowerment. किसके लिए किया गया? For the livelihood and enterprise support scheme for the transgender community and beggars. It means जो भी ट्रांसजेंडर समुदाय हैं और जो बेगर्स हैं उनकी आजीविका और उद्यम के सहायता योजना है ये। ओके, तो यहाँ पर देखिए 12 फरवरी 2022 को ये आई थी। ठीक है, हम कैसे याद रखेंगे? तो देखिए यहाँ पे स्माइल से ही आपको याद रखते हैं, हम कब सबसे ज़्यादा स्माइल करते हैं। ठीक है, सो देखिए कोई आपसे आके कह दे ना कि चलो यार बाहर घूमने चलते हैं, तो फट से आपके फेस पे ना स्माइल आ जाएगी। आप फिर ना दो दो बार हंसोगे, है ना। वैसे तो नॉर्मल हंसोगे, फिर बार बार हंसोगे, सोच के अरे चलो घूमने जाना है, है ना। तो बाहर घूमने जाना है और बाहर का तो चीज़ हर चीज़ बिल्कुल वैसे भी फैबुलस लगता है। ओके, तो बाहर यानी कि 12, फैबुलस यानी कि February, और दो दो बार हंसेंगे सो 2022, तो स्माइल आ जाएगी बाहर जाने के नाम से, बाहर 12, सो 12 फरवरी 2022 को स्माइल स्कीम लॉन्च की गई। ओके, नेक्स्ट है स्त्री मनोरक्षा परियोजना, ये आई 2 मार्च 2022 को ministry of women and child development ने इसको लॉन्च किया to improve the mental health of women. Okay, तो देखिए मेंटल हेल्थ या फिजिकल हेल्थ ओवरऑल सही रखने के लिए कहते हैं ना कि आप बाहर जाओ, वॉक पे जाओ। ओके, तो बस ऐसे याद रखना है, स्त्री को अगर अपनी मनोरक्षा, अपना मेंटल हेल्थ सही रखना है ना, तो उनको दो दो बार मार्च पास पे जाना पड़ेगा। दो दो बार मार्च पास पे जाओ, तो दो दो मार्च, दो दो बार, सो 2022। ठीक है, सो 2 मार्च 2022 को लॉन्च किया गया स्त्री मनोरक्षा परियोजना। ओके, यहाँ पे हमने वॉक को रिलेट कर दिया as a march past, march. Okay, next है पीएम कृषि उड़ान योजना, और इसको लॉन्च किया गया दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस में। अनाउंस किया इसको निर्मला सीतारमन जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, to benefit farmer. Okay, so PM Krishi Udan Yojana, अभी हमने पीछे उड़ान योजना भी पढ़ा था ना, किसके लिए था? सिविल एविएशन ने लॉन्च किया था। ओके, अब पीएम कृषि उड़ान योजना ये भी आई 2022 में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये फार्मर्स से रिलेटेड है, राइट। नेक्स्ट है देखिए इंटरनेशनल एयर कनेक्टिविटी स्कीम, और ये भी आई 2022 में under the ministry of civil aviation to promote air connectivity with select international destination, यानी कि चुनिंदा अंतर्राष्ट्रीय गंतव्यों के साथ हवाई संपर्क को बढ़ावा देने के लिए। अब आप देख रहे हो यहाँ पे कनेक्टिविटी लिखा है, तो किसी चीज़ की भी कनेक्टिविटी कैसे बढ़ेगी, कैसे बनेगी, है ना, जब दो चीज़ें आपस में जुड़ती हैं तो कनेक्टिविटी बनती है। तो दो दो यानी कि 2022। ओके, नेक्स्ट है पीएम श्री स्कूल, ये लॉन्च किया गया 5 सितंबर 2022 को। तो देखिए 5 सितंबर को कौन सा डे सेलिब्रेट किया जाता है? Teachers day. तो क्योंकि स्कूल की बात हो रही है, श्री स्कूल, तो श्री गणेश, किसी भी चीज़ को स्टार्ट करने को कहते हैं ना श्री गणेश कर दिया। ओके, तो श्री गणेश कर दिया, इट मीन्स कि स्कूल का उद्घाटन कर दिया टीचर्स डे वाले दिन। तो 5 सितंबर 2022 को आया ये भी, to develop and upgrade schools, right.
नेक्स्ट है अब देखिए one nation one fertiliser scheme जो लॉन्च की गई 2 अक्टूबर 2022 को। एम क्या था इसका? Implemented across India to prevent theft and black marketing of fertiliser. Okay, अब देखिए गांधी जी के बर्थडे वाले दिन इसको लाया गया। अब गांधी जी कैसे थे? वो चाहते थे कि हिंसा मत करो, सब कुछ सफाई से रखो। ओके, तो इंडिया में हर तरफ से वो इंडिया की फर्टिलिटी चाहते थे। तो ऐसी बस आपको ध्यान रखना है, फर्टिलिटी चाहते थे तो फर्टिलिटी फर्टिलाइजर। तो गांधी जी के बर्थडे वाले दिन इसको लॉन्च किया गया 2 अक्टूबर 2022 को। ओके, जैसे कि वन नेशन वन प्रोडक्ट वैसी है ये one nation one fertiliser, right. Next है ethanol blending programme interest subsidy scheme, और ये भी एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है और जिसको अभी 2023 के मार्च तक एक्सटेंड कर दिया गया है। एम क्या है इसका? To increase production of ethanol and its supply under ethanol blended with petrol programme. तो ये प्रोग्राम बहुत ज़्यादा चल रहा है और मैंने आपको एनवायरनमेंट में बहुत डीपली भी ये पढ़ाया था, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, राइट। नेक्स्ट आप देखिए sentinel app of border security force किसने लॉन्च किया? तो अमित शाह जो हमारे होम मिनिस्टर हैं, इन्होंने इसको लॉन्च किया है कि जो भी जवान से इंडिया के get personal information and information related to accommodation and leave on their mobile, ठीक है। तो क्या नाम है इस ऐप का? Okay, sentinel app of border security force, यानी कि बीएसएफ के लिए ये ऐप है, ठीक है। तो अब यहाँ से जो भी स्कीम्स है ना, बस आपको समझनी है और नाम से ही पता लग जाएंगी। गृह प्रवेश योजना, और इसको भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। अब नरेंद्र मोदी ने इस स्कीम को लॉन्च किया है अगरतला में। अब आप देख रहे हो यहाँ क्या लिखा है, गृह प्रवेश, ठीक है। तो अब मोदी जी कह रहे हैं ना कि ठीक है भाई, मैं अपने घर में प्रवेश दे दूंगा जिसके घर में ताला लगा है, तो जिसके घर में ताला लगा है उसको ही अपने घर में प्रवेश दे देंगे। तो ताला अगरतला, ठीक है, अगरतला में लॉन्च किया गया और सेंट्रल गवर्नमेंट की ये स्कीम है Grih Pravesh Yojana, launch for more than 2 lakh urban and rural people. Cost क्या है इसकी? Over rupees 3400 crore under the Pradhan Mantri Awas Yojana urban and rural scheme के अंडर में इसको लॉन्च किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट से देखिए a new scheme name PM Devine, एक न्यू स्कीम आई है पीएम डिवाइन जो इम्प्लीमेंट किया है ministry of development of northern eastern region ने। ओके, अब ये जो पीएम डिवाइन है ना, फुल फॉर्म क्या है इसकी? तो PM development initiative for north eastern region. तो नॉर्थ ईस्ट जो रीजन है इसके डेवलपमेंट के लिए ये इनिशिएटिव लेके आए हैं। 100% सेंट्रल सेक्टर की ये स्कीम है जिसको अप्रूव किया गया है 4 सालों के लिए, 2022-2023 टू 2025 टू 26। ओके, टोटल आउटलेस में कितना लगने वाला है? तो 6600 करोड़। ओके, नेक्स्ट है अब युवा 2.0 प्रोग्राम जिसको लॉन्च किया है by the department of higher education of ministry of education ने 2 अक्टूबर को। Okay, for monitoring young authors known as Yuva 2.0 young upcoming and versatile author. तो देखिए हमने पीछे भी योजना पढ़ी थी युवा से रिलेटेड, वो भी यही थी कि यंग ऑथर्स को प्रमोट करने के लिए, उसी का ये दूसरा वर्जन लॉन्च कर दिया गया, नाम चेंज करके युवा 2.0।
ठीक है, किस लिए है ये? यंग ऑथर्स के लिए, नोन एज युवा 2.0। और ये स्कीम ना आपसे पूछी जा सकती है, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है देखिए राइट टू रिपेयर पोर्टल, इसको लॉन्च किया है ministry of consumer affair food and public distribution Piyush Goyal ने। और ये जो पोर्टल है प्रोवाइड करेगा एक online help service for consumer who are unable to resolve their problem on their own, ठीक है। तो कोई भी अगर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट से रिलेटेड प्रॉब्लम है और कंज्यूमर उसको सॉल्व नहीं कर पा रहा है तो उसकी प्रॉब्लम को ओके सॉल्व करने के लिए एक ऑनलाइन हेल्प सर्विस है ये, राइट। तो इसमें अभी जो स्टार्टिंग हुई है इसकी, तो इसमें इंक्लूड किया गया है मोबाइल फ़ोन्स को, इलेक्ट्रॉनिक कंज्यूमर ड्यूरेबल को, ऑटोमोबाइल एंड फार्मिंग इक्विपमेंट्स को, ठीक है। तो बहुत ईजी है ये, नाम से ही पता लग रहा है, राइट टू रिपेयर पोर्टल, ठीक है, तो ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट है अब वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट जो है, एक स्वास्थ्य पायलट प्रोजेक्ट जो है जो मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज ने लॉन्च की है, एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरी ने, right, to improve animal health, human health, wild life health and environmental health. कहाँ पर? उत्तराखंड में, उत्तराखंड में इसको लॉन्च किया गया है, ओके। तो देखिए यहाँ पर ना ओवरऑल आपको अपनी हेल्थ सही रखनी है, चाहे वो एनिमल की हेल्थ हो, ह्यूमन की हेल्थ हो, वाइल्ड लाइफ की हेल्थ हो। तो ministry of fisheries animal husbandry ने इसको लॉन्च किया है, राइट। नेक्स्ट is सामर्थ्य स्कीम, और इसको लॉन्च किया है ministry of ministry for micro small and medium enterprises ने, ओके। और कौन है मिनिस्टर इसके? नारायण राणे जो है, इन्होंने इसको लॉन्च किया है। Drive to promote women entrepreneurship, जो वुमेन है, ओके, जो वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप है उनके लिए ये लॉन्च किया गया है, उनको और आगे बढ़ाने के लिए। अब देखिए सामर्थ्य की बात हो रही है यहाँ पर, ओके। तो देखिए सामर्थ्य इंडिया का कैसे बढ़ेगा, जब छोटे और जो मध्यम जो उद्योग हैं उनको और प्रमोट किया जाए, ओके, तो एमएसएमई हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट देखिए रूसा स्कीम टिल 2026, इसको लॉन्च किया है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने, ठीक है। अब देखिए ये जो रूसा स्कीम है इसकी फुल फॉर्म क्या है? राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। किससे रिलेटेड है? शिक्षा से रिलेटेड है। रूसा जो है एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है for funding the state programme, state government university and colleges to achieve the aim of equity, access and excellence, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये जो रूसा स्कीम है ना, ये 2026 तक इसका एम रखा गया है, जो एक राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान है, उच्चतर शिक्षा के लिए ये एक अभियान है, ओके। लॉन्च किया गया था इसको कौन से सन में? तो देखिए इसको जो है कौन से सन में लॉन्च किया गया था? 2013 में लॉन्च किया गया था, ठीक है। और अभी 2022 में इसको 2026 तक बढ़ा दिया गया है इसके टारगेट को अचीव करने के लिए, राइट। सो देखिए जितनी भी इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं 2014 से लेके अब तक सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो हमने पढ़ लिया है। एंड आई होप आप लोगों को बहुत अच्छे से याद और समझ भी आ गया होगा। अब ना हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे as a match the following, तो हम देखते हैं हमें कितना याद है, राइट। तो देखिए हमने पढ़ा था नमामि गंगे प्रोजेक्ट, ठीक है। अब आपको इसमें मैच करना है, ओके। तो नमामि गंगे प्रोजेक्ट को हमने कैसे याद रखा था कि जहाँ पे भी हम गंगा जी देखते हैं सोचते हैं चलो इसके जल को भर लें, तो अपने लिए तो लेते हैं या पड़ोसी के लिए भी ले लेते हैं। तो वन फॉर पड़ोसी यानी कि वन फॉर यानी कि 2014 में ये आया था, ठीक है। तो आप देखिए 2014 वाला डेट कौन सा है इसमें, सो जून 2014, ओके। तो क्या हो जाएगा, जून 2014, राइट। फिर हमने पढ़ा था नेशनल हाइड्रोजन मिशन, ओके। अब हाइड्रोजन हमने पढ़ा था, हाइड्रोजन हो गई थी सार्थक के पेट में, ओके।
तो ये वाली जो स्कीम थी 2021 की थी, तो 2021 का सन कौन सा है हमारा 15 अगस्त 2021, राइट। फिर हमने पढ़ा था one nation one fertiliser scheme. अब वन नेशन वन फर्टिलाइजर, ठीक है, अब वन नेशन की कौन ज़्यादा बात करता था, गांधी जी करते थे, हर चीज़ चाहते थे फर्टिलिटी हो, ओके, आगे बढ़े, ठीक है। तो फर्टिलिटी फर्टिलाइजर किसने कह, कौन कहता था, गांधी जी। तो कौन सी डेट हो गई, 2 अक्टूबर 2022, उनके बर्थडे वाले दिन इसको लॉन्च किया गया था, ठीक है। प्रधानमंत्री पहल योजना, अब हमने पढ़ा था प्रधानमंत्री पहल योजना, ठीक है। तो प्रधानमंत्री ने पहल करी कब, अब उनका जब टाइम पीरियड स्टार्ट हुआ 2014 से, तो उन्होंने नए साल आते ही पहल कर दी, ठीक है। नया साल यानी कि 1 जनवरी पहल कर दी, यानी कि अपनी पहल कैसे करी, पैर धर के, तो पैर धर यानी कि 15, पैर धर 15, तो कौन सा डेट हो गया था हमारा, 1 जनवरी 2015, ओके। सो कौन सा हो जाएगा, इससे मैच हो जाएगा, राइट। फिर हमने पढ़ा था प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा। अब मत्स्य संपदा किसी के पास सिर्फ संपदा क्या है, मछली ही है, मछली ही है, तो वो क्या बोल रहे हैं, यार भाई देखो सब लोग ऐसा करना, जो भी इसको दाना पानी देना बस 10 देना, बस 10 देना, ठीक है। तो बस 10 यानी कि 10 सितंबर 2022, तो प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा का क्या हो गया था, 10 सितंबर 2020 को ये आई थी, ठीक है। तो ऐसे हमने ध्यान रखा था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। उज्ज्वला योजना लिखा है तो उज्ज्वला, ठीक है, तो देखिए उजाला आ जाता है किसके रहने से, एक माँ के रहने से, ओके। तो एक माँ के रहने से उजाला आ जाता है क्योंकि हर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो सॉल्व 16, सो 1 मई 2016 को आई थी ना प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ओके। आई होप आप लोग को याद आ रहा होगा कि कैसे हमने रिलेट करके याद किया था और कैसे हमें ध्यान रखना है। आयुष्मान भारत योजना, ठीक है, फिर से हमने कैसे ध्यान रखा था आयुष्मान भारत योजना। तो भारत के बच्चों को आयुष्मान देते हैं कौन, सब बड़े लोग देते हैं, जैसे ही 2018 के हो जाते हैं, आई मीन दो अट्ठारह साल के हो जाते हैं, ताकि बच्चे तेज हो जाएं। तेज तेईस, सो तेईस सितंबर 2018, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। अब जीवन ज्योति बीमा योजना कब आई थी, तो देखिए ज्योति बीमा योजना। अब ज्योति से बार बार कह रहे बीमा ले लो, बीमा ले लो, कह रही है नहीं भैया मुझे कोई बीमा नहीं चाहिए, नो मेरे को कोई बीमा नहीं चाहिए, तो मेरे को नो बीमा। तो 9 में, क्योंकि मेरे पास कोई पेन ड्राइव नहीं है उसकी सॉफ्ट कॉपी रखने के लिए, तो पेन ड्राइव 15, सो 9 मई 2015 को आई थी ना, ओके। सो इस तरीके से रिलेट करके हमने स्कीम्स को रिवाइज कर लिया है। तो देखिए अगर इसमें और क्वेश्चंस इंक्लूड किए जाएँ तो बहुत लंबा ये वीडियो हो जाएगा और आप लोग परेशान भी हो जाएंगे इतना पढ़ते पढ़ते, ठीक है। आई होप वीडियो को आप यहीं पे एंड करते हैं, आप लोगों को बहुत अच्छा समझ और याद भी हो गया होगा, ओके। वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और अगर आपको बहुत अच्छे से समझ आया, क्योंकि इसको बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा दिन लगे हैं, टाइम लगा है, ओके। तो मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। So thanks for watching, see you in next video.